How to fix Samsung M21 screen not responding problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है screen not responding problem solve कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो कभी कभार दोस्तों क्या हो जाता है, हम स्क्रीन पे टैप करते हैं, मान लीजिए हम इंस्टाग्राम को ओपन करने वाले हैं, तो इंस्टाग्राम को वन टैप करते हैं दोस्तों इंस्टाग्राम ओपन नहीं होगा, यानी कि स्क्रीन रिस्पॉन्ड नहीं दे रहा है। ठीक है, आप स्क्रीन को स्लाइड करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन स्लाइड नहीं हो पाते, यानी कि स्क्रीन रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे, तो इस तरीके का प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो कैसे आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा, क्या सॉल्यूशन आपको करना चाहिए, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो पे बताऊंगा। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स्ड हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक ज़रूर से कर लेना। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपका स्क्रीन रिस्पॉन्ड नहीं देते हैं तो सबसे पहले आप मोबाइल को एक दफ़ा रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल के एप्लीकेशंस को चेक कीजिए। अगर बहुत ही लार्ज एप्लीकेशंस आप यूज़ करें अपने मोबाइल पे, स्टोरेज ऑलमोस्ट फुल है, तो अनयूज एप्लीकेशन को डिलीट करें। ठीक है, स्टोरेज को फ्री अप करें। और अगर आपके मोबाइल पे बहुत सारे बैड एप्लीकेशन है जो कि अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ है तो उनको भी आप डिलीट करें। ऐसा करके स्पेस को क्लीन कीजिए, जंक फाइल्स को क्लीन कीजिए, एंटीवायरस वगैरह आप इंस्टॉल कीजिए मोबाइल पे और क्लीन करके देखिए मोबाइल को अच्छे तरीके से, और उसके बाद चेक करें आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, स्क्रीन रिस्पॉन्ड नहीं करे आपको दिक्कत होगा यहाँ पे ये सब करने में, लेकिन दोस्तों आपको ये फॉलो करना है। अगर आप कर पाते ठीक है, प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया तो अच्छी बात है, लेकिन मान लीजिए आप यहाँ पे कुछ नहीं कर पाया फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है, तो नेक्स्ट पे आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट आपको मिल जाएगा, तो जाके मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना। कई बार सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होने की वजह से भी इस तरीके का प्रॉब्लम होते हैं, तो सॉफ्टवेयर को अपडेट करें एंड देन चेक करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है। अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो नेक्स्ट पे दोस्तों आपके जो मोबाइल है उसके स्क्रीन गार्ड, टेम्पर ग्लास और बैक कवर, बैक केस सब कुछ रिमूव करके देखिए। आपके सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड सब कुछ रिमूव कर दीजिए मोबाइल से और उसके बाद यूज़ करके देखिए। कई बार कुछ चीज़ें मिसप्लेस होने की वजह से भी प्रॉब्लम करते हैं। ठीक है, तो आप ये सारे ट्रिक्स फॉलो कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए।
बाय एनी चांस इससे भी फिक्स ना हो तो आपको चेक करना है कि कौन सा एप्लीकेशन यहाँ पे मिसबिहेव कर रहे हैं। तो कई बार क्या होता है, कोई एप्लीकेशन हमारे डिवाइस में रिस्पॉन्ड नहीं करते तो फ़ोन लैग कर जाते हैं, ठीक है, वो बैकग्राउंड पे बार बार रिस्पॉन्ड नहीं करते, तो उसके वजह से हम यहाँ पे जो कुछ भी यूज़ करना चाह रहे हैं वो नहीं हो पाते। तो उस तरीके का एप्लीकेशन है तो उसको पहले फिक्स कीजिए, उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए कम्प्लीटली और उसके बाद यूज़ करके देखें, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बाय एनी चांस इससे भी काम ना बने तो आप अपने मोबाइल को सेफ मोड पे रिस्टार्ट कर दीजिए। उसके लिए क्या करना है, पावर बटन पे प्रेस करके रखना है, आपको पावर ऑफ का ऑप्शन मिल जाएगा और पावर ऑफ के बटन पे भी आपको टैप एंड होल्ड करना है, ठीक है, दबा के रखना है, तो आपको सेफ मोड मिल जाएगा। तो यहाँ सेफ मोड पे वन टैप कर दीजिए और आपके मोबाइल सेफ मोड पे चला जाएगा और बंद हो जाएगा आपका मोबाइल और उसके बाद सारे प्रॉब्लम वो फिक्स करके अपने आप ओपन हो जाएगा और आप जो है मोबाइल को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों मान लीजिए ये सब करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, तो फिर आपको क्या करना है, तो सेटिंग पर जाए, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे दो चीज़ें प्रीफर करूँगा। आप जनरल मैनेजमेंट पे जाके हार्ड रीसेट कर दे, यानी कि फैक्ट्री डेटा रीसेट कर दे, या तो फिर आप किसी भी टेक्नीशियन की मदद ले सकते हैं, ठीक है, या फिर कोई सर्विस सेंटर पर जाके आप इसका सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। तो अगर आप फैक्ट्री रीसेट करना चाहते हैं घर पे ही तो आप कर सकते हैं, अगर आप टेक्नीशियन की मदद लेना चाहते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होते हैं इंटरनली प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है, इंटरनली या या तो फिर हार्डवेयरली प्रॉब्लम होते हैं, तो उसकी वजह से भी स्क्रीन कई बार रिस्पॉन्ड करना ही बंद हो जाते हैं। अगर डैमेज स्क्रीन वगैरह है तब तो फिर दोस्तों आपको डेफिनेटली टेक्नीशियन की मदद लेना ही होगा। अगर स्क्रीन का कोई डैमेज नहीं हुआ है तो आप ये सॉल्यूशन को फॉलो कर सकते हैं, फिर भी सॉल्व ना हो तो आप टेक्नीशियन को प्रीफर कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.